Aajtak Radio सुनता है सारा जहाँ।
एक फरवरी को आम बजट पेश होना है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन संसद में सरकार का बजट रखेंगी। लेकिन बजट से ठीक पहले मार्केट मार्केट मतलब हमारा शेयर बाजार बहुत कुछ बोल रहा है, अपने आंकड़ों के जरिए, अपने लेवल्स के जरिए। अभी पिछले हफ्ते का जो गुरुवार था, यानी 21 जनवरी की हम बात कर रहे हैं, उस दिन भारतीय शेयर बाजार अपने ऑल टाइम हाई पर था। बाजार जो है वो पचास हजार के आंकड़े को पार कर गया था। लेकिन उस दिन के बाद आखिर ऐसा क्या हुआ कि महज तीन से चार कारोबारी दिनों में सेंसेक्स लगभग तीन हजार पॉइंट से अधिक टूट गया है। यह सवाल तब और भी अहम हो जाता है जब बजट जो है वो हमारी दहलीज पे खड़ा है। तो आखिर बजट से पहले बाजार क्या बोल रहा है, बाजार को बजट से क्या उम्मीदें हैं और क्या मार्केट बजट के बाद एक बार फिर गुलजार हो पाएगा? नमस्कार, मैं हूं ऋतुराज और बाजार की जो बोली है इन दिनों बजट से पहले, उस पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं हमारे मार्केट एक्सपर्ट शुभम शंखधर। तो स्वागत है शुभम जी आज इस Podcast में आपका, जहां हम बजट से पहले बाजार क्या बोल रहा है उस पर बात करेंगे।
शुक्रिया सर।
तो शुभम, पहला सवाल यही है, चूंकि हम बजट से पहले बाजार पे बात कर रहे हैं, तो अमूमन हम देखते थे कि बजट से पहले बाजार में एक रैली दिखती थी, बाजार जो है एक किस्म का दौड़ लगा रहा होता था, लेकिन इस बार वो गायब है। बाजार जो है वो लगातार टूट रहा है, फिसल रहा है। आखिर ऐसा क्यों है कि बुल जो है वो लगातार नीचे फिसल रहा है, गिर रहा है, उसमें एक रैली नहीं है इस बार?
जी देखिए, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि बजट से पहले जनरली शेयर मार्केट में, Stock Market में एक बजट रैली देखने को मिलती थी, जिसको हम बजट से प्री रैली कहते थे कि बजट में अच्छा कुछ आएगा और इस उम्मीद के साथ, इन अपेक्षाओं के साथ बाजार में अच्छी खरीदारी की जाती थी, सिलेक्टिव स्टॉक्स में, सिलेक्टिव सेक्टर्स में खरीदारी की जाती थी और जिसके बल पर बाजार चलते थे। इस बार ऐसा नहीं हुआ। आ, हमने देखा कि पिछले पांच कारोबारी सत्रों में अगर हम बात करें, अट्ठाईस जनवरी तक के, के को पांचवा मान लें और इससे पहले चार कारोबारी सत्र में हम देखें तो लगातार पिछले पांच कारोबारी सत्र में करीब करीब इन्वेस्टर की 10 लाख करोड़ की पूंजी स्वाहा हो गई। सेंसेक्स ने सैंतालीस हजार का लेवल भी तोड़ दिया 28 जनवरी को इंट्राडे में, और ये करीब 4000 पॉइंट का फॉल है जो सेंसेक्स ने रिसेंट हाई बनाया था पचास हजार एक सौ चौरासी का, वहां से 21 जनवरी को ये हाई बना था। पचास हजार का स्तर छूने के बाद बाजार में एकाएक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और हमने देखा अक्रॉस द सेक्टर जो बड़ी कंपनियां थीं, दिग्गज कंपनियां थीं जो इस रैली को लीड कर रही थी दरअसल, चाहे उसमें एचडीएफसी बैंक हो, एचडीएफसी हो, एशियन पेंट्स हो, रिलायंस हो, जो भी बड़ी कंपनियाँ इस पूरी रैली को लीड कर रही थी, वहाँ भी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। और यही कारण था कि बाजार में एकाएक तेज गिरावट देखने को मिली है। जिन सेक्टर्स में सबसे ज्यादा गिरावट रही उसमें बैंक था, रियलिटी था, आईटी, फाइनेंस, एफएमसीजी, मतलब कोई ऐसा स्टॉक स्पेसिफिक या सेक्टर स्पेसिफिक आप नहीं कह सकते कि इस प्रॉफिट बुकिंग में कोई एक सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग हुई है कि नहीं, कुछ खास स्टॉक्स में हुई। दरअसल ये ओवरऑल मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग थी और जो बहुत लाजमी है। वो इसलिए लाजमी है क्योंकि बाजार ने पिछले छह महीने में, सात महीने में एक तेज रैली देखी और जो मोटे मुनाफे पे बैठे निवेशक हैं उनको पता है कि इस बजट से कुछ बहुत कुछ एकदम एकाएक बदलने वाला नहीं है और बजट में अगर कहीं कोई खराब अनाउंसमेंट के बाद पैनिक हुआ तो शायद उनके जो जिस मोटे मुनाफे पे वो बैठे हैं वो कम हो जाएँगे, वो सिकुड़ जाएँगे। तो उससे
मतलब मुनाफा वसूल के भाग रहे हैं, मतलब निकल रहे हैं कारोबारी।
बिल्कुल, तो बजट से पहले ये जो गिरावट है, ये जो सेल ऑफ है, इसको आप एक हेल्दी प्रॉफिट बुकिंग की तरह देख सकते हैं, जहाँ दिग्गज कंपनियाँ, अच्छी कंपनियाँ, मजबूत फंडामेंटल वाली कंपनियाँ भी 10-10, 20-20% करेक्ट हो चुकी हैं।
ठीक है। एक चीज और समझना चाहेंगे कि बाजार आखिर कह क्या रहा है अपने आंकड़ों से, अपने लाल निशान से?
देखिए, बाजार की जो इस समय पूरी टोन है वो दरअसल अब ए, अगर आप इंटरनेशनल मार्केट को देखें तो वहाँ भी आ, एक प्रॉफिट बुकिंग है। अगर आप देखें एशियाई मार्केट्स में देखें, तमाम एशियाई बाजारों में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और उसी की तर्ज पर भारतीय शेयर बाजार में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो इस समय इंडिया के मार्केट के कॉन्टेक्स्ट में हमें आ, समझनी चाहिए। बाजार में जो ये पूरी तेजी थी, इसके पीछे जो सबसे बड़ी फोर्स काम कर रही थी, जो सबसे बड़ी ताकत थी इस बाजार को ऊपर ले जाने में, चढ़ाने में, वो थी एफआईआईज, यानी कि विदेशी संस्थागत निवेशक जो भारतीय शेयर बाजार में खरीदारी कर रहे थे। हमने देखा कि पिछले तीन ट्रेडिंग सेशंस में जो एफआईआईज हैं वो नेट सेलर बन गए, यानी कि उन्होंने बाजार में बिकवाली शुरू कर दी और पिछले तीन कारोबारी सत्र में करीब करीब तीन हजार करोड़ रुपए की बिकवाली कैश सेगमेंट में एफआईआईज की ओर से आ गई है। तो ये दिखाता है कि एफआईआईज भी बजट से पहले भारतीय शेयर बाजारों में जो एक लंबी रैली है उसमें जो उन्होंने मुनाफा कमाया उसको लेकर निकल रहे हैं। एफआईआईज की ओर से अगर बिकवाली शुरू हुई है तो निश्चित तौर पर ये पूरा ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट को भी कहीं ना कहीं डेंट करती है, क्योंकि एफआईआईज ही वो फोर्स थी जिसके पीछे पीछे सभी लोग चल रहे थे, चाहे वो रिटेल इन्वेस्टर हो, चाहे वो म्यूचुअल फंड में डालने वाला कोई सिप इन्वेस्टर हो, वो सब ये देख रहे थे कि बाजार चल रहा है, एफआईआईज लगातार खरीदारी कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड की एनएवीज बढ़ रही हैं और इस सहारे हम सब भी बढ़ रहे हैं। लेकिन अब जब सबसे बड़ी पोटली वाला, सबसे बड़े जेब वाला निवेशक ही बाजार से ठिठकने लगा है, बाहर निकलने लगा है, बिकवाली करने लगा है, तो निश्चित तौर पर यह बाजार में एक चिंता का संकेत बन के उभर रहा है।
मतलब ये हुआ कि गाँव का सबसे अमीर आदमी अगर अपने छत की ढलाई नहीं कर रहा है तो बाकी लोग अभी क्यों करें, मौसम खराब है।
जी, क्यों? बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
ठीक है, अगला सवाल है सर कि बजट में ऐसा क्या हो जाए, बजट आने वाला है, और हम इसलिए बात भी कर रहे हैं बाजार को लेके कि बजट से पहले बाजार क्या कह रहा है। तो बजट में ऐसा क्या हम उम्मीद करें या बाजार ऐसी क्या उम्मीद कर रहा है या क्या ऐसा बजट में हो जाए कि बाजार एक बार फिर से हरा भरा एकदम चौकस हो जाए?
देखिए, ये बड़ा अहम सवाल है। अगर हम इसको इस तरह समझें कि अगर बजट से उम्मीदें देखें तो हर सेक्टर की अपनी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उम्मीदें होंगी और हर सेक्टर अपनी उम्मीदों को एक प्रोसेस है बजट बनाने से पहले जो वित्त मंत्रालय के अधिकारी हैं या खुद प्रधानमंत्री ने मीटिंग ली या वित्त मंत्री ने मीटिंग ली और इंडस्ट्री से ये समझने की कोशिश की कि क्या जरूरतें हैं आपकी जिनको इस बजट में कैटर किया जाए। हमें ये समझना होगा कि इस बजट में अगर वाकई बाजार के नजरिए से देखें तो बाजार बजट में ऐसा क्या हो जो बाजार को खुश करे, तो मुझे लगता है दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होंगी। एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होगी वो होगी फिजिकल डेफिसिट का नंबर। सरकार अपने घाटे को कितना कम रख पाती है उस नंबर को बाजार बहुत बहुत नजदीक से देखेगा। लेकिन जहां तक उत्साह है तो उत्साह बाजार में तब भरा जाएगा जब बजट में ऐसी घोषणाएं होंगी जो हमें और आपको कंजम्पशन के लिए बूस्ट करेंगी। देखिए, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारी आ, आ, जो जीडीपी है, इंडिया की जो जीडीपी है, आर्थिक विकास दर आ, जो उसको नापने का पैमाना है, हमने देखा कि मौजूदा वित्त वर्ष में उसके नकारात्मक रहने के सारे अनुमान हमारे सामने हैं, चाहे वो केंद्रीय बैंक का हो चाहे देसी विदेशी एजेंसियों को एजेंसियों का हो। नकारात्मक आर्थिक विकास के दौर में सबसे पहले ये देखना जरूरी है कि कैसे इस इकोनॉमी को पटरी पर लाया जा सकता है, रफ्तार तो बाद की बात है। तो इसको पटरी पे लाने के लिए सीधी सी बात है कि जो जीडीपी में सबसे बड़ी हिस्सेदारी रखने वाला क्षेत्र है या जो सबसे ज्यादा बड़ी हिस्सेदारी रखते हैं उनको बूस्ट मिले। सबसे ज्यादा बड़ी हिस्सेदारी रखते हैं आप और हम, यानी कि हम और आप जो खपत करते हैं, जो भारत की जनता खपत करती है, जो जो वस्तु और सेवाएं खरीदती है, उनसे जो मूल्य पैदा होता है वो जीडीपी में करीब करीब साठ फीसदी की हिस्सेदारी रखता है। तो हम ये देखेंगे, तमाम निवेशक ये देखेंगे, बाजार ये देखना चाहेगा क्या इस बजट में ऐसे अनाउंसमेंट हैं जो कंजम्पशन को कहीं ना कहीं बूस्ट कर रहे हैं, क्योंकि बजट से पहले बहुत सारी चीजें सप्लाई साइड को दुरुस्त करने के लिए हो चुकी हैं, चाहे वो आत्मनिर्भर भारत पैकेज हो, चाहे वो पीएलआई स्कीम हो, चाहे वो कोरोना महामारी के दौरान बीस लाख करोड़ के पैकेज की बात हुई। ये तमाम चीजें ऐसी हैं जो कहीं ना कहीं तमाम सेक्टर्स को, कभी एनबीएफसीज को लिक्विडिटी आरबीआई ने दे दी, कहीं सरकार ने कोलेटरल फ्री लोन की बात कर दी, कहीं कॉर्पोरेट टैक्स में आ, कमी की बात की गई। तो यानी कि अभी हम अगर देखें तो सारी की सारी कोशिशें ये थी कि जो सप्लाई साइड है उसको सहारा दिया जाए, बूस्ट किया जाए कि आप मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, हम आपको छूट देते हैं, आप अपना टैक्स कम दीजिए, चलिए आप नए निवेश कीजिए। तो कहीं ना कहीं जो कोशिशें थी वो कॉर्पोरेट साइड से थी, कहीं ना कहीं कोशिशें जो थी वो कर्ज सस्ता देने में, कर्ज मुहैया कराने में, लिक्विडिटी को बनाए रखने में, इस साइड की कोशिशें ज्यादा थी। लेकिन अब जो जरूरत है, अब जो बाजार जिससे खुश हो सकता है वो है आपके कंजम्पशन को बूस्ट करने वाले फैसले। क्या सरकार इस बजट में ऐसी घोषणाएँ कर रही है जहाँ पर आम आदमी के हाथ में ज्यादा पैसा पहुँचे जिससे कि वो खर्च कर सके? अगर ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं डिमांड रिवाइव होगी, डिमांड रिवाइव होगी तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी रिवाइव होगा, क्योंकि ऑलरेडी अगर इतनी कैपेसिटी है और डिमांड नहीं है तो नई कैपेसिटी एक्सपेंशन नहीं होंगे। तो अगर आपको नया निवेश चाहिए, नई कैपेसिटी बढ़ानी है या नए बिजनेसेस लाने हैं, तो निश्चित तौर पर आपको पहले सबसे पहले डिमांड को रिवाइव करना होगा। तो आपने जो सवाल पूछा कि बजट में ऐसा क्या हो जाए कि बाजार गुलजार हो जाए, तो बाजार को गुलजार करने के लिए बजट में ऐसी घोषणाओं की जरूरत है जो कहीं ना कहीं खपत को सहारा दे सके।
ठीक है, बजट और बाजार पर बात कर रहे हैं। शनिवार को हमारा शो मनी मैनेजर आएगा, जिसे इस बार हम और शुभम लेकर आएँगे। मनी मैनेजर में इस हफ्ते हम आपको बताएँगे कि बजट को आप कैसे पढ़ेंगे, बजट में आपके काम की जो चीज है उसे आप कैसे ढूंढेंगे, क्योंकि बजट तो पूरे देश का होता है, हर किसी के लिए कुछ ना कुछ होता है, तो आप अपने काम की चीज उसमें से कैसे निकालेंगे। क्यों शुभम?
बिल्कुल सर, इस बार का जो मनी मैनेजर है वो हमने खास श्रोताओं के लिए इसीलिए प्लान किया है कि बजट की तमाम जगलरी, तमाम इकोनॉमिक टर्म्स, बहुत सारे कठिन चीजों से निकलते हुए बजट आता है और बहुत सारे लोग उसमें ये नहीं समझ पाते हैं कि कोई बड़ा सरकारी आंकड़ा, कोई बड़ा सरकारी नंबर कैसे उनकी जेब को, जिंदगी को, उनको, उनकी आय को, कमाई को, बचत को प्रभावित करता है। तो हमारी ये कोशिश होगी कि इस बार के मनी मैनेजर के एपिसोड में हम ये डिकोड कर पाए बजट अपने श्रोताओं के लिए कि बजट की किसी घोषणा का उनकी आय, खर्च, कमाई, आपूर्ति, इस पर क्या असर पड़ेगा।
ठीक है, यहाँ पे सुनिए आप हमारा मनी मैनेजर का एक छोटा सा प्रोमो। जब हम इस प्रोमो के बाद लौटेंगे तो एक आध सवाल और हैं जिसका जवाब शुभम देंगे।
ऐसा है, खेल इस बात का है ये नहीं कि आप कितना कमाते हैं, खेल गुरु इस बात का है कि आप कितना बचाते हो। अब कैसे बचाएं? ये बैंक और बाजार की ये टेढ़ी मेढ़ी बातें गले तो उतरती नहीं है। अरे तो महाराज उनसे मिलिए ना, अपने मनी मैनेजर से। आपके बटुए से जुड़ी हर सलाह एकदम मुफ्त। और शायरी सुनिए, पैसे से जुड़ा है कोई भी शक, आस्क बेझिझक। मनी मैनेजर, बात बचत की, हर शनिवार Aajtak Radio पर। पान बनाओ, कत्ता ज़्यादा रखना।
स्वागत है आपका फिर से इस Podcast में। शुभम शंखधर हैं हमारे साथ और हम बजट और बाजार पर बात कर रहे हैं। और शुभम, अगला सवाल है कि बजट के साथ बहुत सारे आंकड़े आते हैं, बाजार की नजर किन किन आंकड़ों पर रहेगी और उसके बाद बाजार उस पर कैसे रिएक्ट कर सकता है?
देखिए, जिस नंबर पर निवेशकों की, बाजार की, बाजार विशेषज्ञों की सबसे ज्यादा नजर होगी वो होगी फिजिकल डेफिसिट के नंबर पर। सबसे पहले समझिए फिजिकल डेफिसिट का नंबर क्या है। बजट दरअसल सरकार पूरे साल, पूरे वित्त वर्ष में क्या खर्च करेगी इस बात का एक ब्यौरा होता है कि सरकार पूरे साल में इतने रुपए खर्च करेगी और दूसरी तरफ सरकार को कितने रुपए मिलेंगे इस बात का ब्यौरा होता है।
अगर हम पिछले वित्त वर्ष की बात करें तो सरकार ने यह कहा था कि हम पूरे वित्त वर्ष के दौरान 30 लाख करोड़ रुपए खर्च करेंगे और हमको टैक्स से करीब 24 लाख करोड़ की कमाई होगी। तो जो सरकार की आय और व्यय के बीच का अंतर है, यानी कि हम अगर 30 रुपए खर्च करेंगे और हम 24 रुपए कमाएँगे, तो जो 6 रुपए हम उधार लेंगे, तो ये जो उधार लेने वाला नंबर है इसी को फिजिकल डेफिसिट का नंबर कहते हैं। और यही वो नंबर होता है जो सरकार की, देश की आर्थिक स्थिति को या उसकी हेल्थ का सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है। तमाम रेटिंग एजेंसियाँ, तमाम विदेशी निवेशक, घरेलू निवेशक, बड़े म्यूचुअल फंड इस इस नंबर को बहुत बहुत करीब से देखते हैं, महसूस करते हैं, क्योंकि यही बताता है सरकार का जितना बड़ा बोरोइंग प्रोग्राम होगा, सरकार जितना ज्यादा कर्ज लेगी, निश्चित तौर पर सरकार की या देश की अगर आप कहिए नेशनल अकाउंट्स की जो आर्थिक सेहत है वो उतनी ही खराब है। तो अगर किसी एक नंबर पर आपने कहा बाजार झूम सकता है या बाजार गिर सकता है, तो वो शायद फिजिकल डेफिसिट का नंबर होगा। फिजिकल डेफिसिट जितना कम होगा बाजार के लिए उतनी ही राहत होगी, और अगर फिजिकल डेफिसिट का नंबर कहीं बड़ा होगा, जिसकी बहुत हद तक आशंका है, तो निश्चित तौर पर यह बाजार के लिए एक अच्छी खबर नहीं होगी।
देखिए, तमाम सेक्टरों की बात हम लोग करते ही रहते हैं, अलग-अलग Podcast हमने किए आपके साथ, हमारे एक्सपर्ट हैं अंशुमान तिवारी, उनके साथ बहुत डिटेल में हमने बात की है। बजट से बहुत सारे सेक्टरों को उम्मीद है, लेकिन सबसे अधिक उम्मीद वो कौन सा सेक्टर है जो लगाए बैठा है कि अगर कुछ मिल जाए तो मजा आ जाए?
देखिए, जहाँ तक आपने एक, अगर आप सेक्टर स्पेसिफिक बात करेंगे तो हर सेक्टर की अपनी एक उम्मीद है। अगर हम बैंकिंग की बात करें तो एक बेड बैंक की बात चल रही है। अगर अगर हम बेड बैंक के कॉन्सेप्ट पे बात करें तो ये कॉन्सेप्ट है कि सारे सरकारी बैंकों का जो एनपीए है उसको एक बैंक में डाल दिया जाए, जिससे कि जो मौजूदा बैंक है इनमें नई कैपिटल डालकर इनको और मजबूती से काम कराया जा सके। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो बैंक जो कर्ज ना उठने से परेशान है, उनकी ये, ये, उनका ये मानना है कि सरकार कुछ ना कुछ ऐसा करे जिससे कि सर लोग ज्यादा कर्ज लेने के लिए प्रोत्साहित हों, ज्यादा होम लोन या कार लोन या ऑटो लोन्स लिए जाएँ। तो अगर आप सेक्टर स्पेसिफिक देखेंगे तो हर सेक्टर की अपनी कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक, एक ख्वाहिश, एक अपनी विश लिस्ट होगी। लेकिन मुझे लगता है कि जो इस बार ओवरऑल थीम होगी, जो लगभग सभी सेक्टर्स को प्रभावित करेगी, वो शायद कंजम्पशन ही थीम होगी। और कंजम्पशन अगर निश्चित तौर पर सरकार बूस्ट करने का प्रयास करती है, अगर सरकार लोगों के हाथ में ज्यादा पैसा रखती है, चाहे टैक्स कम करके या कोई सीधी मदद देकर, किसी भी तरह अगर लोगों के हाथ में ज्यादा पैसा रखती है, तो ये अपने आप पूरी इकोनॉमी को, बल्कि ना केवल इस बजट को बल्कि सरकार के बजट को भी दुरुस्त करने की ताकत रखता है। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि बजाय किसी एक सेक्टर के हम ये देखें कि सरकार डिमांड को रिवाइव करने के, कंजम्पशन को रिवाइव करने के क्या सीधे प्रयास इस बजट में लेकर आ रही है।
और अंत में एक सवाल और है कि बजट के बाद क्या हम ये मान के चलें कि कुछ हफ्तों के लिए या महीनों के लिए बाजार का जो रास्ता है वो तय हो जाएगा कि बाजार की चाल क्या होगी, या फिर बहुत कुछ नहीं बदलेगा क्योंकि जो भी है हमारे सामने है और लगभग उसी ढर्रे पे चीजें चलती रहेंगी?
जी देखिए, बजट में बहुत कोई बड़ा रेडिकल चेंज होगा मुझे इसकी उम्मीद कम है, क्योंकि बहुत सारी चीजें हमारे और आपके सामने हैं। डिसइन्वेस्टमेंट सरकार नहीं कर पाई, सरकार के टैक्स के रेवेन्यू इस बार कम रहने हैं, कुछ नए टैक्सेस भी लग सकते हैं निश्चित तौर पर। जो सरकार अगर टैक्सेस की तरफ से और कलेक्शन लेकर आएगी तो वो टैक्सेस भी लग सकते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे लगता है कि बजट के बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रिगर और होगा जो बाजार को दिशा देने में काम आएगा, वो टेपरिंग होगी, चाहे वो इंटरनेशनल मार्केट में तमाम सेंट्रल बैंक्स की ओर से हो और या फिर आप कहें तो वो आरबीआई ने भी जो धीरे-धीरे अब लिक्विडिटी को वापस लेना शुरू कर दिया है जो उसने कोविड के दौरान छोड़ी थी, एक वो हो। तो ये दो बड़े इंपॉर्टेंट ट्रिगर हैं, फिस्कल डेफिसिट का नंबर, बजट, और उसके बाद कैसे टेपरिंग शुरू होती है, कैसे कैसे ये जो राहतें दी जा रही हैं सस्ते कर्ज की, ये वापस ली जाती हैं, इस पर बाजार की अगली दिशा तय होगी मध्यम से लंबी अवधि के लिए।
शुक्रिया शुभम अपना समय देने के लिए। इस Podcast में हमने बात की बजट से पहले बाजार क्या कह रहा है, बाजार में जो निशान दिख रहे हैं उस निशान के जरिए बाजार क्या कहना चाह रहा है और कितनी उम्मीद बजट से बाजार को है और बजट के बाद बाजार की दिशा कैसी दिख सकती है, बाजार किस ढर्रे पर चलता हुआ दिखाई दे सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया शुभम अपना समय देने के लिए।
शुक्रिया सर।
कैसा लगा आपको हमारा यह Podcast? कोई सुझाव हो या कोई शिकायत तो लिख भेजिए हमें। हमारा ईमेल पता वही है, रेडियो एट आज तक डॉट कॉम। मेरा नाम ऋतुराज है। शुभम शंखधर थे हमारे साथ, मार्केट एक्सपर्ट और इंडिया टुडे हिंदी पत्रिका के एसोसिएट एडिटर। हम दोनों को विदा दीजिए। सुनते रहिए Aajtak Radio. शुक्रिया।
सुबह सुबह ऐसा लगता है कि सबकी गाड़ी छूट रही है, लेकिन न्यूज भी तो मिस हो रही है। स्कूल, कॉलेज या ऑफिस की पूरी तैयारी तो हो जाती है, मगर देश दुनिया की अपडेट्स ले पाते हैं क्या? तो आपकी प्रॉब्लम का स्मार्ट सॉल्यूशन ये है कि अपनी सुबह की शुरुआत आप Aajtak Radio के साथ कीजिए। कल क्या हुआ और आज क्या हो सकता है, सटीक एनालिसिस, पहले बड़ी खबरें और फिर अखबारों के चुनिंदा मोती। ये है सुबह का खबरनामा, आज का दिन, मेरे यानी नितिन ठाकुर के साथ।